ये देखिए गाइस, आज फिर हम लेकर के आ गए हैं एक यूनिक सी, कई सारी यूनिक सी ट्रिक एंड ट्रिक्स जो कि हर हाउस वाइफ को मालूम होना चाहिए, जिससे कि उसके घर में कोई दिक्कत नहीं होगी, चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, कोई भी हो। अगर हाउस वाइफ को ये बात पता है ना तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली उसके घर में। तो प्लीज़ आज रिक्वेस्ट है, आज आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ये वीडियो फुल देखिएगा, फुल वॉच करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog 2M पर। तो देखिएगा इस तरह से वेजिटेबल कटर था हमारा, जिसकी एक पत्ती टेढ़ी हो गई थी, जिसकी वजह से ये देखिए ये जो पीछे के होते हैं लगे हुए प्लास्टिक, ये कट रही थी, जो कि सही नहीं था। कभी-कभी सब्जी वगैरह में मिल जाती थी। तो क्या करना है, इस वेस्ट चीज़ को फेंकने से अच्छा है इस तरह से एक स्पून होल्डर बना करके आप रख सकते हैं। यानी जितने इसमें होल्स हैं उतनी ही स्पून्स लग जाएंगी। तो बहुत सारे होल्स हैं और बहुत सारे स्पून्स फॉग इसमें लग जाएंगे, नाइफ़ वगैरह आप रख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से हैंग कर सकते हैं इसको। देखिए इस तरह से। तो ये आपको इसी तरह से आप कहीं डाल देते हैं तो आपके हाथ में चोट लग जाती है, तो उसको कहीं ना टांगे, इस तरह से रख दें और इसमें स्पून्स वगैरह रख सकते हैं। तो I hope ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं। ये देखिए दीवार वगैरह पर बच्चे क्या करते हैं, इस तरह से लिख देते हैं। हम आपको लिख कर दिखा रहे हैं। तो अगर आपके दीवार पर भी इस तरह से स्क्रैच बच्चों ने कर दिए हों तो इसमें अभी लाइव टेस्ट भी करेंगे। तो पहले तो ये हमने अभी तुरंत आपके सामने मार्क लगाया है और इसको हम इस तरह से कपड़े से रब कर रहे हैं, तो ये रब नहीं हो रहा और उल्टा गंदा हो रहा है। तो इस तरह से देखिए क्या करना है, डियो ले लेना है, डियो इसके ऊपर छिड़क देंगे, ठीक है। तो उसके बाद में किसी पुराने कपड़े से लेकर के इस तरह से घिस देंगे, हल्के हाथों से, ज़्यादा टाइटली हाथों से नहीं करना है वरना पेंट निकल जाएगी। तो देखिए हल्के हाथों से हमने किया था तो काफ़ी हद तक अच्छा है, एकदम से साफ़ हो गया है। तो ये तो हुआ तुरंत का निशान, ठीक है। अब कुछ दिन पुराना निशान देखते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर बच्चों ने हमारे पुराना निशान भी लगा दिया था, ठीक है। अभी हम आपको दिखाते हैं। तो अब बच्चे अगर दीवार पर लिख देना तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है। अगर डांटिए बच्चों को, क्योंकि डांटेंगे नहीं तो वो मानेंगे नहीं, तो डांटना ज़रूरी है, मगर अब टेंशन लेने वाली बात नहीं। बस डियो से छिड़किए, डियो डाल दीजिए और एक कपड़े से या कॉटन से पोंछ दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर डियो हम डाल रहे हैं क्योंकि ये बहुत पुराना लिखा हुआ है, तो इस पर भी ट्राई कर लेते हैं कि ये पुराना लिखा हुआ साफ़ होता है या नहीं। ये देख सकते हैं, क्योंकि वो तो निशान हमने तुरंत लगाया था, वो तुरंत साफ़ करके दिखाया था, तो वो साफ़ हो गया था। तो गाइस ये देखिए पेंसिल का लिखा हुआ आ, पुराना लिखा हुआ था, इसलिए हमें दोबारा डियो डालना पड़ा, एक बार से काम नहीं हुआ है। जो तुरंत आप लिखेंगे लिखा हुआ है तो एक बार में ही डियो डालने से वो छूट जाएगा, और जो थोड़ा टाइम से लिखा हुआ है उसको करीब करीब दो बार आपको डियो डालना पड़ेगा, मगर वॉश हो जाएगा। ये देखिए साफ़ हो चुका है। तो I hope ये ट्रिक अच्छी लगी होगी।
आज की नेक्स्ट ट्रिक है, देखिए नेल पेंट जब हम लेडीज़ लगाती हैं ना तो पानी वगैरह में काम करती हैं तो नेल पेंट बहुत जल्दी उतर जाती है, छूट जाती है नेल पेंट। तो करना क्या है, इस तरह से आप क्रीम ले लीजिए और नेल पेंट के ऊपर लगा दीजिए। अगर आपकी जो नेल पेंट है वो साइन नहीं है नेल पेंट में, तो एक तो क्रीम लगाने से क्या है, आपकी नेल पेंट में साइन हो जाएगी, साइन आ जाएगी और काफ़ी अच्छी लगने लगेगी दिखने में। और अब इसमें आप पानी वगैरह से कुछ भी यूज़ करेंगे तो क्या होगा, ये क्रीम लगने की वजह से नेल पेंट हमारे चिकने हो गए हैं, ठीक है, स्लिपरी हो गए हैं। तो जब भी पानी से आप कपड़े धुलते हैं या बर्तन धुलते हैं तो पानी इसके ऊपर रहेगा नहीं, ये आसानी से नीचे स्लिप कर जाएगा पानी नेल पेंट से, तो आपकी नेल पेंट लंबे समय तक टिकी रहेगी, अच्छी लगी रहेगी। तो I hope ये ट्रिक समझ में आई होगी। तो एक लाइक ज़रूर बनता है, लेकिन नेक्स्ट अब जो हम tricks बताने वाले हैं आप लोगों को, उसके लिए प्लीज़ लाइक करिएगा। तो देखिए यहाँ पर हमारे चोट लग गई थी, ख़ास तौर से हम लेडीज़ों का होता है क्योंकि चक्कू छुरी इन सब चीज़ों से काम करना पड़ता है तो थोड़ा बहुत लग जाता है। ये देखिए इस तरह से, तो इसमें देखिए ब्लड भी निकल रहा है। तो करना क्या है, आपके किचन में ही दवा मौजूद है। ये देखिए हल्दी, तो अगर आपके थोड़ा सा भी चोट लगी है तो आप इस ऐसे हल्दी लगा लीजिए और उसको थोड़ी देर के लिए लगा कर छोड़ दीजिए, आपकी देखिए ब्लड निकलना बंद हो जाएगा। मगर ये है कि हल्का फुल्का कट लगने पर है, अब ये भी नहीं है कि आपने घाव बना लिया है, हाँ घाव लग गया है आपके हाथ पर और उसमें आप हल्दी लगा दें तो ऐसा नहीं होगा। हल्का फुल्का जैसे बच्चे हैं बड़े हैं, नाइफ से कट जाते हैं या चाकू से या थोड़ा सा खरोंच लग जाती है तो उस पर आप हल्दी लगा दीजिए, क्योंकि हल्दी एंटीबायोटिक होती है, ये चोट को ठीक कर देती है। अब नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं, ये भी चोट के लिए ही है। जब बच्चों को या किसी को भी चोट लगे, जैसे कि अभी हमने दिखाया था यहाँ पर चोट लगी हुई थी हमारे, तो हमने हल्की सी नेल पेंट लगा दी है। इससे क्या होता है, इसमें होता है थिनर नेल पेंट में, जो कि घाव को हमारे जल्दी ठीक करता है, चोट को जल्दी ठीक कर देता है। अब इसमें भी वही ट्रिक है कि बहुत ज़्यादा खून बह रहा हो वहाँ पर ये काम नहीं करेगा, लेकिन हाँ हल्की सी खरोंच लग गई है या हल्का सा कट लग गया है तो आप ये ट्रिक कर सकते हो। और बच्चों को ज़्यादातर गिरने में चोट ही लगती है, हल्की फुल्की खरोंच ही लगती है। हाँ थोड़ा सा इसमें जलन होगा, नेल पेंट लगाने से थोड़ा सा जलन होगा, बाद बाकी बहुत जल्दी ठीक होता है। ये ट्रिक हमारी आजमाई हुई है। अब नेक्स्ट ट्रिक जो बताने वाले हैं वो भी बहुत काम की है, ठीक है। तो ये आज जो हम ट्रिक बता रहे हैं तो इनके लिए प्लीज़ एक लाइक करिएगा। तो ये देखिए, जैसे हम लोग घर में काम करते हैं, किचन में काम करते हैं तो हल्का फुल्का जल जाते हैं। तो करना क्या है, देखिए हाथ को जहाँ पर आप जले हो वहाँ पर गीला करिए। गीला करने के बाद आप इस तरह से नमक जो घर में यूज़ करते हैं खाने के लिए, वही नमक को लगा देना है। हल्के हाथों से लगाना है, बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है वरना खाल निकल जाएगी। तो हल्के हाथों से लगा देना है, जिससे क्या होगा, जलन तो पड़ेगी, जलन शांत नहीं होगी, मगर आपके हाथों में छाले नहीं पड़ेंगे। बहुत अच्छी ट्रिक है ये, ये भी आजमाई हुई ट्रिक है। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं।
कुकुम्बर, इस समय खीरा बहुत ज़्यादा आता है तो चाहे आँख की जलन हो या फिर हाथों की जलन, जल गए हों, आप एक तरह से एक टुकड़ा काट लीजिए, फ्रिज का रखा हुआ कुकुम्बर हो या फिर बाहर रखा हुआ, बस इस तरह से आप हल्के से जहाँ जल गया हो वहाँ पर इस तरह से रब कर दीजिए, हल्का सा रख दीजिए, आपकी जलन शांत हो जाएगी। और नेक्स्ट, अगर फिर भी नहीं जलन शांत हो रही है तो ये देखिए नेक्स्ट, आटा सभी के पास होता है, रोटियाँ चपाती बनाते हैं, बस वही आटा ले लेना है। इस तरह से आप अपनी उंगली पर या जहाँ आप जल गए हों वहाँ पर इस तरह से लगा दीजिएगा तो काफ़ी ठंडक मिलेगी, आपका उंगली या जहाँ जला हुआ है वहाँ पर छाला नहीं पड़ेगा। तो इस चीज़ में हम गारंटी नहीं कह सकते कि छाला नहीं पड़ेगा, लेकिन हाँ ठंडक बहुत अच्छे से मिलेगी। तो चलिए नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। जैसे कभी-कभी अब इस समय गर्मियाँ आ रही हैं, हम लोगों के पास जब आइसक्रीम स्टिक नहीं होती है और हमें आइसक्रीम वगैरह जमानी होती है, या जैसे नेक्स्ट वीडियो में हमने सोया चॉप डाला था उसमें भी आइसक्रीम स्टिक की ज़रूरत होती है, तो हमारे पास आइसक्रीम स्टिक नहीं थी, तो इसी तरह से देखिए नाइफ़ को, नाइफ़ से चाट खाने वाली स्पून सब कहीं मिल जाती है, छोटी से छोटी दुकान पर भी मिल जाएंगी। तो इस तरह से आप कट करके बराबर कर सकते हैं और फिर इनको यूज़ में ले सकते हैं। काफ़ी अच्छी ट्रिक है। तो I hope आपको ये सारी tricks अच्छी लगी होंगी। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। नेक्स्ट ट्रिक हमारी ये है, जैसे हम सोयाबीन की पकौड़ियाँ ये भिगोते हैं तो उसमें क्या करना है, हल्का सा नमक डाल देना है जिससे वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगी।
इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जिससे कि कोई भी।
अगर ये सारी ट्रिक एंड tricks अच्छी लगी हों तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करिएगा।